हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। राम मंदिर का उद्घाटन 22 जनवरी को और कहा जा रहा है उसके तुरंत बाद लोकसभा का चुनाव होगा। जी हां दोस्तों, बीजेपी नहीं कोई चूक करना चाहती है। बीजेपी चाहती है कि ताजा ताजा राम मंदिर उद्घाटन हो और तुरंत चुनाव हो जाए, जिसके बाद उसे उसका लाभ भी तुरंत मिल जाए। वो हिंदुओं को एकत्रित करने का इस समय काम कर रही है। अब बड़ा सवाल, हिंदू कितने एकजुट हैं ये तो देखना होगा 2024 के नतीजों में। फिलहाल बीजेपी की पूरी कोशिश है कि जल्दी से जल्दी आचार संहिता लग जाए और फरवरी या मार्च में चुनाव हो जाए। पूरी की पूरी इसकी संभावना इस समय जताई जा रही है। बहरहाल दोस्तों, 2024 को लेकर एक ओपिनियन पोल इस समय वायरल हो रहा है। एक ओपिनियन पोल, ताजा ओपिनियन पोल मैं आपको दिखाने वाला हूं। इस ओपिनियन पोल को जरा ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला ओपिनियन पोल मैं आपको गोदी मीडिया का ओपिनियन पोल दिखाऊंगा। गोदी मीडिया ने क्या ओपिनियन पोल किया है, गोदी मीडिया इस समय क्या माहौल बना रहा है, कैसे अपने आंकड़ों में वो बीजेपी प्रवक्ता बन चुका है। क्योंकि बीजेपी ने, याद करिए, बीजेपी ने नारा दे दिया है कि अब की बार 400 पार। जी हां दोस्तों, राम मंदिर के दम पर बीजेपी फूले नहीं समा रही, इस बार नारा दे दिया गया आपकी बार 400 पार। तो दोस्तों, मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं गोदी मीडिया का ओपिनियन पोल। गोदी मीडिया क्या दिखा रहा है, उसके बाद सोशल मीडिया पर एक ओपिनियन पोल काफी वायरल है, उसे दिखाऊंगा, और ग्राउंड पर लोग क्या कह रहे हैं उसको लेकर भी बात करने वाला हूं। तो वीडियो में अंत तक आप लोग बने रहिएगा, जिससे चीजें आपको बारीकी से समझ में आ जाए। देखिए, गोदी मीडिया ने अपनी पूरी जो निष्ठा है सरकार में जता दी है। इस समय मोदी भक्ति में, राम भक्ति में गोदी मीडिया लीन है और सर्वे भी आ चुका है। तो सर्वे आएगा तो जाहिर तौर पर कैसे रहेगा, मैं आपको दिखाता हूं। बीजेपी को गोदी मीडिया ने दिया है 73 से 75 सीटें। ध्यान रहे, ये मैं उत्तर प्रदेश के सर्वे की बात कर रहा हूं। बीजेपी को 73 से 75 सीटें दी जा रही हैं उत्तर प्रदेश में। आप सवाल कर सकते हैं क्यों? वहीं पर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी को 4 से 6 सीटें गोदी मीडिया दे रहा है। गौर करने वाली बात यह है कि यहां पर गोदी मीडिया ने आरएलडी का नाम तक नहीं लिखा है, एएसपी का नाम तक नहीं लिखा है। वहीं पर बीएसपी को अलग ही दिखाया जा रहा है। जब से इंडिया गठबंधन बना है तब से गोदी मीडिया ये लगातार दिखाता रहा है कि जो इंडिया गठबंधन है वो पुअर है, वो घमंडिया गठबंधन है। इसी तरीके की बातें गोदी मीडिया करता रहा है। बीएसपी की बात करूं तो बीएसपी को 0 से 2 सीटें दी जा रही हैं। आप हैरानी जता सकते हैं, आपको आपको अधिकार है। अदर की बात करूं, अदर के लिए कोई जगह नहीं है उत्तर प्रदेश में। अदर में 0 0 0। गौर करने वाली बात यह है कि गोदी मीडिया ने ना तो एएसपी को कोई सीट दी है, ना तो आरएलडी को कोई सीट दी है। वहीं पर देश की सबसे बड़ी तीसरी पार्टी बीएसपी को शून्य सीटें या दो सीटें दी जा रही हैं। अपने हिसाब से यहां पर गोदी मीडिया ने आंकड़ा भर दिया है। अपने सरकार को खुश करने के लिए गोदी मीडिया ने आ, कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। जिस तरीके से बीजेपी प्रवक्ता के लोग बात करते हैं, ठीक उसी रास्ते पर इस समय गोदी मीडिया चल चुका है। लेकिन दोस्तों रियलिटी क्या है, रियलिटी भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन गोदी मीडिया के इस सर्वे पर विपक्ष के प्रवक्ता ने कैसे जवाब दिया है वो सुन लेना इस समय बहुत ज्यादा जरूरी है। सुनिए जरा।
कि आज की डेट में उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी जिस तरह के आंकड़े आप दिखा रहे हो, ये आंकड़े आज तक दूर दूर तक उनके पक्ष में नहीं है।
ठीक है,
भारतीय जनता पार्टी अपने दस के आंकड़े पार कर ले, ये भी बहुत बड़ी बात होगी।
चलिए।
तो सुना आपने, गोदी मीडिया को लताड़ लगाई गई है। इस सर्वे को लेकर जाहिर तौर पर हर किसी को बेचैनी होगी। गोदी मीडिया कितनी बेशर्मी से ये आंकड़े पेश कर रहा है, उसको लेकर आप भी, आपके मन में भी शायद यही उद्गार उछल रहे होंगे, यही उद्गार आप भी व्यक्त करना चाह रहे होंगे, जिस तरीके से प्रवक्ता ने कहा कि बीजेपी 10 सीटों पर सिमट जाएगी। जी हां दोस्तों, यही कहा जा रहा है। विपक्ष के नेता लगातार कह रहे हैं कि इस बार बीजेपी उत्तर प्रदेश में सिमटेगी। वहीं पर सोशल मीडिया में इस समय काफी वायरल है एक सर्वे, मैं आपको दिखाना चाहता हूं। यह सर्वे 21 जनवरी का ही है। देखिए जरा, यहां पर लिखा है बीजेपी 150 सीटें, कांग्रेस 150 सीटें, बीजेपी के सहयोगी 50 सीटें, कांग्रेस के सहयोगी 150 सीटें, अन्य के खाते में 50, यानी कुल मिलाकर 2024 में बीजेपी जा रही है। सोशल मीडिया के इस सर्वे के अनुसार 2024 में बीजेपी आउट हो रही है। और ये जो सर्वे है दोस्तों, मैं जो आपको दिखा रहा हूं, ये काफी वायरल है और कई सारे नेताओं ने इसको लेकर प्रतिक्रिया दी है। कई सारे नेता इस सर्वे को लेकर बात कर रहे हैं, इस पर डिस्कशन भी कर रहे हैं। लेकिन ग्राउंड क्या है, ग्राउंड के बारे में थोड़ा डिस्कशन करते हैं दोस्तों। देखिए, मैं आपको बता दूं, अभी बीएसपी इंडिया गठबंधन में नहीं है और अगर बीएसपी इंडिया गठबंधन में नहीं है तो जाहिर तौर पर इंडिया गठबंधन अभी भी अधूरा है। अभी इंडिया गठबंधन उस काबिल नहीं है कि उत्तर प्रदेश में वो बीजेपी को मात दे पाए। तो इंडिया गठबंधन के साथ अगर बीएसपी आ जाए, एक ऐसा समीकरण, अगर इंडिया गठबंधन के साथ बीएसपी आ जाए तो कितनी सीटें मिल सकती हैं, इसको लेकर सवाल पूछे गए। तो लोगों ने कहा कि पैंसठ अड़सठ सीटें, यानी साठ प्लस, साठ प्लस सीटें दी जा रही हैं इंडिया गठबंधन को उत्तर प्रदेश में। वहीं पर दोस्तों एएसपी को एक सीटें, आरएलडी को चार सीटें। लेकिन एक केस और बन रहा है, एक केस और बन रहा है, वो ये कि अगर बीएसपी इंडिया गठबंधन में ना हो तो क्या होगा। तो कहा जा रहा है कि बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है, बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है। हालांकि बीजेपी सिमट जाएगी, लेकिन नुकसान होगा इंडिया गठबंधन का। साथ आए तो फायदा होगा। दोस्तों, अगर बीएसपी इंडिया गठबंधन में नहीं होगी तो इंडिया गठबंधन की सीटें कम हो जाएंगी, जाहिर तौर पर यह कम हो जाएंगी। वहीं पर बीजेपी के बारे में कहा जा रहा है कि अगर इंडिया गठबंधन बीएसपी को साथ लेकर चुनाव लड़ी तो बीजेपी 10 से 15 सीटों में सिमट जाएगी। लेकिन दोस्तों, अकेले लड़ना किसी के लिए फायदे का सौदा नहीं होगा। आप सीटें जीत सकते हैं, 20 सीटें, 30 सीटें, 40 सीटें, हो सकता है कोई चमत्कार हो जाए, लेकिन जो लक्ष्य है वो पूरा नहीं हो पाएगा। अभी इंडिया गठबंधन का, विपक्षी नेताओं का लक्ष्य एक ही है कि कैसे बीजेपी को सत्ता से बाहर किया जाए। इस बीच दोस्तों, बहुजन समाज पार्टी ने एक बड़ी बैठक बुलाई, समीक्षा बैठक की। तमाम अपने नेताओं को, कार्यकर्ताओं को मैदान में उतर जाने के लिए कहा, काडर कैंप चलाने के लिए कहा और कहा कि स्वच्छ छवि के उम्मीदवारों की पहचान की जाए। इस बीच बहुजन समाज पार्टी की तरफ से एक बड़ा दावा किया गया। वो दावा यह है कि बहुजन समाज पार्टी इस बार 60 से 65 सीटें जीतेगी। दोस्तों, ये दावा किया गया है उत्तर प्रदेश बीएसपी अध्यक्ष विश्वनाथ पाल की तरफ से। कहा गया है कि 60 प्लस सीटें बीएसपी जीतेगी। अब वो किस हिसाब से आंकड़ा लगा रही हैं तो वही जाने, लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि भाई यूनाइटेड होकर लड़ना पड़ेगा जिससे सभी को फायदा मिल पाए। दोस्तों, आपको याद दिला दूं कि यहां पर आरएलडी और समाजवादी पार्टी के बीच जो गठबंधन है वो तय हो चुका है, सीटों का बंटवारा भी हो चुका है। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव जी ने आरएलडी को 7 सीटें दे दी हैं। हालांकि इस बंटवारे के बाद अभी कांग्रेस पार्टी नाराज लग रही है, कांग्रेस पार्टी से खुश नहीं है। कहा जा रहा है एक बड़ा पेंच फंस गया है और ये जो गठबंधन हुआ है आरएलडीएसपी का, उसे कांग्रेस अभी मानने को तैयार नहीं है, क्योंकि आरएलडी और समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है। ऐसे में अगर सामूहिक तौर पर कोई फैसला होगा तो उसे माना जाएगा। तो फिलहाल अभी भी पेच फंसा हुआ है, देखना है आगे क्या कुछ होता है। बहरहाल ये जो सर्वे है इसको लेकर आपकी क्या राय है, इस सर्वे को लेकर आप क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। क्या 2024 में राम मंदिर बड़ा मुद्दा बनेगा? क्या 2024 में इंडिया गठबंधन कमाल कर पाएगा? क्योंकि दोस्तों याद रखिए, उत्तर प्रदेश से ही दिल्ली का रास्ता जाता है। अगर उत्तर प्रदेश में रोक दिया गया तो बीजेपी की राह मुश्किल हो जाएगी। 2024 में बीजेपी को मात दिया जा सकता है अगर यूनाइटेड होकर संयुक्त रूप से चुनाव लड़ा गया तो। इस वीडियो को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे देश की जनता जागरूक हो। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय संविधान।